पहले लोग कहते हैं कि पीसीएस से थोड़ा आसान होता है आरओ निकालना। जो भी आरओ की स्पेशली तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यही कहूँगा कि जो घटना चक्र और लूसेंट है इन दोनों पे फोकस करें। लास्ट टाइम में अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं हो पा रहा है फिर भी आप तैयारी में लगे रहिए, वही चीज़ें आगे आपको जाके रिजल्ट देती हैं।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों अभी हमारे साथ एबीएस भदौरिया सर हमारे साथ हैं, जिनका UPPCS RO/ARO 2021 की परीक्षा में प्रथम रैंक सर ने प्राप्त किया था और उसके बाद 2022 की परीक्षा में डीएसपी की पोस्ट पर सर का सिलेक्शन हुआ है। अभी सर पुलिस एकेडमी में अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि अभी ro/ARO की परीक्षा जो है बहुत ही नज़दीक है, खासकर Prelims की परीक्षा, तो इसके बारे में यानी कि ro/ARO की परीक्षा के बारे में बात करने वाले हैं। किस तरीके से इन्होंने अपनी रणनीति रखी थी, क्या बुक लिस्ट वगैरह Prelims में फॉलो की थी, उसके बाद मेन्स की कैसे इन्होंने तैयारी की थी, सब कुछ आज के इस वीडियो में जाने के साथ साथ अभी ट्रेनिंग कर रहे हैं तो ट्रेनिंग का क्या इनका एक्सपीरियंस अभी तक का रहा है, इसके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा। सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर।
बहुत बहुत धन्यवाद और सभी दर्शकों को नमस्कार।
सर हम जानना चाहेंगे जैसे कि आपने पीसीएस की तैयारी स्टार्ट की तो मतलब पहले से मन में था कि पहले आरओ की परीक्षा दे लें या फिर आ, सीधे पीसीएस की तैयारी करना स्टार्ट किया था पहले?
नहीं, तैयारी तो पीसीएस की थी। आरओ का सिलेबस और पैटर्न पीसीएस के अकॉर्डिंग है, तो हिंदी थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा टॉपिक होता है उसको ऐड करना पड़ा और बाकी मेन फोकस पीसीएस पे था, आरओ उसी के साथ निकला था।
2021 का Prelims आपने दिया था तो क्या आपने अलग पढ़ा था, मतलब उसके लिए बुक सोर्स वगैरह आप बताइए, या फिर बहुत सारे छात्र हमारे साथ जुड़े जो कि प्री की तैयारी, क्योंकि प्री नज़दीक है, तो क्या उनको सोर्स रखना चाहिए खासकर Prelims में इतने कम समय में?
जो भी आरओ की स्पेशली तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यही कहूँगा कि जो भी पीसीएस का सिलेबस होता है जीएस के लिए उनको वही सिलेबस फॉलो करना चाहिए। और जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स होते हैं जो जीएस वन में आते हैं आरओ में, जैसे तीन टॉपिक मैंने जैसे देखे हैं, रीजनिंग आती है, इसके अलावा कंप्यूटर आता है और आ, कुछ एक्स्ट्रा पार्ट आ जाता है जो मिसलेनियस क्वेश्चंस होते हैं, इसमें आरओ में थोड़ा ज़्यादा आ जाते हैं। तो जीएस के सभी टॉपिक पीसीएस के अकॉर्डिंग कवर करना चाहिए और ये जो तीन टॉपिक एक्स्ट्रा आ रहे हैं इनके लिए कंप्यूटर के लिए कोई ऐसी बुक फॉलो कर सकते हैं, जैसे लूसेंट की बुक ले सकते हैं, कंप्यूटर उसमें कवर हो जाएगा। और इसके अलावा जो रीजनिंग क्वेश्चन आते हैं वो सी सैट के अगर यूपी पीसीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लिए जाएँ तो उससे सी सैट के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, रीजनिंग क्वेश्चन कवर हो जाएंगे जो आरओ में आते हैं। यही तीन टॉपिक अगर कवर कर लिए जाए तो जो आरओ का जी एस वन है वो बहुत अच्छा हो सकता है।
और बाकी इसके लिए अगर जीएस के पार्ट के लिए कोई बुक्स वगैरह अगर इतने कम समय में कोई फॉलो करना चाहे तो क्या बुक लिस्ट वगैरह मतलब फॉलो कर सकता है इसके लिए?
जो नए लोग हैं उनके लिए ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि शुरू से कोई बुक उठाएं हर सब्जेक्ट की, उनको पढ़ना शुरू करें, फिर और चीज़ें फॉलो करें। जो तैयारी लगातार कर रहे हैं पिछले एक दो साल से, उनके लिए यही कहूँगा कि जो अभी तक जो पढ़ चुके हैं उसको रिवाइज करें और इसके अलावा जो घटना चक्र और लूसेंट है, इन दोनों पे फोकस करें। हर सब्जेक्ट वाइज जितने भी घटना चक्र पूर्वावलोकन आती हैं उनको क्वेश्चन टू क्वेश्चन लगा डालें, क्योंकि क्वेश्चन का पैटर्न अब यही है कि दो तीन क्वेश्चन मिला के एक क्वेश्चन बनाते हैं। जो जो भी एग्ज़ाम देते हैं उनको लगता है कि कहीं से नया क्वेश्चन आ गया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है, वो उन्हीं दो तीन क्वेश्चन को समराइज करके एक में दे देते हैं।
तो अभी के टाइम पे मतलब घटना चक्र का पूर्वावलोकन और लूसेंट वगैरह मतलब कंबाइन करके उनको पढ़ना चाहिए।
हाँ, अभी के लिए मैं यही कहूँगा जो दो तीन महीने बचे हुए हैं, तो जो पुराने लोग तैयारी कर रहे हैं।
तो क्या मतलब इसके लिए जो मार्केट में सीरीज वगैरह आती है, टेस्ट सीरीज, उसको भी फॉलो करना चाहिए कहीं?
बिल्कुल, मैं वही टेस्ट सीरीज़ पे ही आ रहा था। टेस्ट सीरीज़ अगर तैयारी सही हो गई है तो मार्केट में जो भी टेस्ट सीरीज़ हैं या जो भी कोचिंग्स टेस्ट सीरीज़ चला चला रही हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन, इस समय ये सबसे सही समय है वो टेस्ट सीरीज़ से जुड़ जाने का। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतना ही अच्छा एग्ज़ाम में परफॉर्म करके आएंगे स्टूडेंट्स।
उसके बाद सर एक हिंदी का मेजर पार्ट यहाँ पर रहता है, काफ़ी मतलब साठ नंबर का हिंदी आता है, तो हिंदी के लिए क्या आपने फॉलो किया था या क्या सजेस्ट करना चाहेंगे, कैसे उसकी तैयारी होनी चाहिए?
हिंदी के लिए मैंने दो सोर्स बहुत अच्छे से फॉलो किए थे। एक तो आदित्य पब्लिकेशन की जो बुक आती है, जो हिंदी के सभी टॉपिक्स कवर करती है। मुझे लगता है छः टॉपिक होते हैं, मुझे याद नहीं आ रहा है, छः टॉपिक हैं वो Prelims में जो आते हैं आर ओ के, तो वो छः टॉपिक आर ओ आदित्य से करने लायक हैं। और इसके अलावा हिंदी की एक पूर्वावलोकन आती है, वो जो छः टॉपिक हैं उसमें से निकाल लिए जाए और उनको क्वेश्चन बाई क्वेश्चन याद कर लिया जाए, तो हिंदी के जो क्वेश्चन होते हैं इससे कवर हो जाएंगे। क्योंकि साठ क्वेश्चन आते हैं और मुझे लगता है कि साठ में साठ सही करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर कोई ये दोनों सोर्स अच्छे से फॉलो कर रहा है तो साठ में साठ सही करके आएगा, क्योंकि ये साठ अगर क्वेश्चन सही हो जाएंगे तो उधर जो जीएस में प्रेशर होता है ज़्यादा क्वेश्चन सही करने का, वो थोड़ा सा कम हो जाता है। अगर वहाँ एक सौ चालीस में से सत्तर पचहत्तर भी सही होते हैं तो सिलेक्शन हो जाता है प्री में।
तो सर बहुत सारे लोग के कमेंट्स भी आते हैं जब इस तरीके की वीडियोज़ करते हैं कि Prelims में ये पता कर लिया करिए कि मार्क्स वगैरह कितना आया था, मतलब आपका जीएस और हिंदी की बात करें तो कितने कितने मार्क्स आपको मिले थे?
आ, शायद मार्क्स तो अभी आया नहीं है, लेकिन जैसे मैंने उस समय काउंट किया था तो एक सौ पच्चीस के आसपास आ रहे थे मार्क्स मेरे। जीएस में भी पचहत्तर पचहत्तर के आसपास आ रहे थे और आरओ में पचपन या छप्पन ऐसे कुछ आ रहे थे।
और बाकी इसके अलावा जब Prelims आपका हो गया था तो मेंस की तैयारी आपने कैसे की, क्योंकि थोड़ा कुछ ना कुछ चीज़ें तो Prelims की होती हैं, उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें रहती हैं।
हाँ, तो जो भी तैयारी कर रहे हैं सबसे पहले तो उन्हें मेंस का सिलेबस एक बार देख लेना चाहिए, क्योंकि आ, मुझे लगता है एक पेपर जीएस का होता है ऑब्जेक्टिव, एक हिंदी का ऑब्जेक्टिव होता है, एक हिंदी का सब्जेक्टिव होता है और ऐसे होते हैं, तीन ऐसे लिखने होते हैं। हाँ, तीन ऐसे लिखने होते हैं, चालीस चालीस नंबर के होते हैं, तीन होते हैं एक सौ बीस नंबर के। तो जो प्री में तैयारी होती है, मेंस में सेवेंटी परसेंट रोल प्री की तैयारी का होता है, क्योंकि जो वहाँ पे जीएस का पेपर होता है वो पूरा प्री पे बेस्ड होता है। इसलिए जो भी जो भी कंटेंट फॉलो किया गया है Prelims में वही मेंस में रिवाइज किया जाना चाहिए और थोड़ा उसको जो भी इनरिच कर सकते हैं कर लेना चाहिए जहाँ से भी लगे। वो सही टाइम होता है जो बुक आपने Prelims में रिवाइज की हैं एक बार फिर उनको रिवाइज करने का, या कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट ऐड करना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें पढ़ सकते हैं स्टार्टिंग में। हिंदी के लिए आपको पत्र लेखन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पत्र लेखन के लिए मैंने आ, हमेशा से यही सजेस्ट किया है कि एस कुमार सर की कोई एक बुक आती है, अब शायद घटना चक्र पब्लिकेशन उसको पब्लिश करने लगी है, तो उसमें जो भी जितने भी लेटर राइटिंग के कंटेंट हैं वो बहुत अच्छे हैं, उन्हें आप वर्ड बाय वर्ड पढ़ लीजिए, वैसे ही आपको पैटर्न फॉलो करना है, वैसे ही ड्राफ्टिंग वहाँ करनी है जाके, तो इससे फुल मार्क मिलते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कि आ, मैं स्पेशली पत्र लेखन में बात करना चाहूँगा कि बहुत सारे कंटेंट मार्केट में ऐसे हैं जो आ, हर चीज़ को अलग अलग बताते हैं, तो उसमें कन्फ्यूज़न हो जाता है कि शासकीय पत्र में ये चीज़ कहाँ लिखनी है, अर्धशासकीय में कहाँ लिखनी है। तो मैं यही कहूँगा कि जो भी तैयारी कर रहे हैं वो एस कुमार सर के नोट्स फॉलो करें, उसमें एक एग्जैक्ट चीज़ें मिल जाती हैं, क्योंकि उसमें एक अनुभव का मुझे लगता है कि कुछ बहुत अच्छा योगदान उन्होंने दिया है इस फील्ड में। तो इसके अलावा एक ऐसे आता है, ऐसे के लिए आप मेंस की ज़रूर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए, जैसे Prelims क्वालिफाई हो जाए, जो जिस भी कोचिंग में ज्वाइन कर रहे हैं वहाँ जाके ऐसे लिखिए और ऐसे को चेक करवाइए, क्योंकि ऐसे में मेन फोकस दो जगह देना होता है, एक इंट्रो पे और दूसरा मेन फोकस रहता है कंक्लूज़न पे। बीच की मेन बॉडी अगर आप इंट्रो सही शुरू करते हैं, शुरुआत सही कर देते हैं, तो मेन बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो इसी हिसाब से ढलता चला जाता है। तो ऐसे के लिए यही फॉलो करना चाहिए कि टेस्ट सीरीज़ में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके ऐसे लिखें, जितने भी कन्फ्यूजन है ऐसे को लेके, लिखने को लेके, कहाँ पे कौन सी चीज़ लिखनी चाहिए, कौन सी चीज़ नहीं लिखनी चाहिए, ये सब कन्फ्यूज़न वहाँ से दूर हो सकते हैं। एक हिंदी का ऑब्जेक्टिव पेपर आता है, उसमें Prelims में छः होते हैं और मेंस में पाँच टॉपिक होते हैं। वो भी बहुत टफ नहीं होता है, इजी होता है। अगर Prelims में अच्छी तैयारी हुई है हिंदी की तो मेंस में भी अच्छा परफॉर्मेंस आप दे के आएंगे।
अच्छा सर, जैसे कि आप पीसीएस की तैयारी अपर लेवल की कर रहे थे, तो जब आपने ro aro का फॉर्म भरा था तो क्या आपको लग रहा था कि मतलब ro aro तो आसानी से निकल जाएगा हमारा?
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था, क्योंकि पहले लोग कहते हैं कि पीसीएस से थोड़ा आसान होता है आरओ निकालना। जब मैं Prelims देने गया तो मुझे पता चला कि नहीं, इसका जो Prelims होता है, जीएस का पेपर आता है, वो पीसीएस से भी ज़्यादा टफ आता है, क्योंकि पीसीएस में एवरेज देखा जाए तो 150 में से 90-95 लोग सही करके आ जाते हैं, और यहाँ 140 में 70 सही करना बहुत मुश्किल लगने लगता है। तो इसलिए मुझे लगता है कि आरओ बहुत हल्के में नहीं लेना चाहिए, इसका पेपर थोड़ा टफ होता है।
और सर, यहाँ ट्रेनिंग में आने के पहले डीएसपी की आपने सचिवालय कितना दिन तक कार्य किया, कितना दिन ट्रेनिंग वहाँ पे रहे?
मैं लगभग तीन महीने वहाँ रहा, एक महीने ट्रेनिंग हुई थी और दो महीने मैं फुल जॉब में था वहाँ पे। इसके बाद यहाँ ज्वाइनिंग आ गई तो इधर चला आया फिर।
तो वहाँ का एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा था सचिवालय का, क्योंकि सचिवालय की तैयारी बहुत सारे छात्र कर रहे हैं।
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। जो भी सचिवालय में सेलेक्ट होंगे वो जाकर वहाँ खुद देखेंगे कि सचिवालय की जो शासन की कार्यप्रणाली होती है उसको बहुत पास से समझने का मौका मिलता है। और मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों में सब लोग अच्छी मेहनत करेंगे और एक बार वहाँ ज़रूर पहुँचेंगे।
और यहाँ जब से आप ज्वाइन किए हैं तो यहाँ का एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा, क्योंकि यहाँ तो आपका पूरा दिन का शेड्यूल बना रहता है कि क्या क्या चीज़ें करनी रहती है।
जैसे लोग बाहर से जब आते हैं यहाँ ट्रेनिंग ज्वाइन करते हैं तो पहले मोस्टली लोगों के साथ ये होता है कि उनका जो रूटीन होता है बहुत ही फिक्स नहीं होता है। अचानक से एक ऐसे रूटीन में ढल जाना यहाँ पड़ता है कि जो मतलब हर एक मिनट यहाँ फिक्स होता है कि दो घंटे बाद यहाँ जाना है, चार घंटे यहाँ करना है, दो घंटे यहाँ आईटी प्रैक्टिस ये सब करना है। तो मुझे यहाँ आके ये लगा कि जो भी आप रूटीन होता है एक इंसान के जीवन का, वो यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से फॉलो हो सकता है। एक जो कहते हैं पंक्चुअलिटी होती है, वो यहाँ पे अपने आप आ जाती है। तो डिसिप्लिन मेंटेन तो अपने आप होता ही है, यहाँ पे करवा ही दिया जाता है। तो ओवरऑल यही लगता है कि अभी बढ़िया लग रहा है यहाँ पे, अच्छा लग रहा है।
बाकी जैसे दिन भर में बहुत सारी चीज़ें आप लोग की होती रहती है सुबह से लेकर शाम तक, तो क्या सबसे अच्छा पार्ट आपको कौन सा लगता है कि लगे कि हाँ ये चीज़ें कंटिन्यू मतलब डेली होनी चाहिए, मज़ा एंजॉय आए,
यहाँ पे आईटी और पीटी होती है, तो मुझे सुबह और शाम होती है, वो बीच में चार घंटे क्लास चलती है, तो मुझे आईटी और पीटी का जो टाइम होता है वो सबसे अच्छा लगता है।
मतलब फिजिकली वाला?
बिल्कुल फिजिकल होते हैं।
ओके सर, बहुत सारे छात्र हमारे साथ जुड़े हैं, तो उनके लिए आपका कोई सजेशन या सुझाव रहेगा तैयारी में, बैलेंस बना के किस तरीके से आर ओ या दोनों की तैयारी अगर कर रहे हो तो?
हाँ बिल्कुल। जो भी छात्र तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यही कहूँगा कि आ, इस समय जो भी टेस्ट सीरीज चल रही हैं उनको मार्केट से आप उठाइए या तो फिर कोई कोचिंग में टेस्ट सीरीज जाके ज्वाइन करिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, क्योंकि ये टाइम जो दो से तीन महीने हैं ये प्रैक्टिस के लिए ही हैं। इसमें आप अपनी परफॉर्मेंस को सिलेक्शन के लेवल तक ले जा सकते हैं, बहुत आराम से ले जा सकते हैं। तीन महीने का टाइम बहुत ज़्यादा होता है, इसमें सब चीज़ें आप रिवाइज़ कर सकते हैं। पेपर के पैटर्न को पिछले कैसा आया था, आगे कैसे आ सकता है, इसको एक अनुमान आप लगा सकते हैं। तो ये तीन महीने हैं, फुल एनर्जी के साथ लगे रहिए और पेशेंस रखिए। ऐसा मत रखिए कि लास्ट टाइम आते आते आप पढ़ाई बंद कर दें, आपको लगने लगे नहीं अब मुझसे नहीं हो पा रहा है। लेकिन लास्ट टाइम में अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं हो पा रहा है, फिर भी आप तैयारी में लगे रहिए, वही चीज़ें आगे आपको जाके रिजल्ट देती हैं।
ओके सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे व्यूअर्स के लिए, हमारे लिए आपने इतना कीमती समय निकाला।
Thank you sir.
तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना। यदि वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।